हेलो दोस्तों, आज बात करेंगे शंकरा बिल्डिंग प्रोडक्ट्स के स्टॉक के बारे में। रिसेंटली ashish kacholiya ने इस स्टॉक के अंदर अराउंड 1.97% का स्टेक भी एक्वायर किया है। इसी क्वार्टर की ये न्यूज़ है। एंड इस स्टॉक का कंप्लीट एनालिसिस करेंगे, फंडामेंटल्स के बारे में बात करेंगे, टेक्निकल्स के बारे में बात करेंगे एंड कंपनी क्या बिजनेस करती है उसको भी ब्रीफ में समझेंगे। वीडियो ज़्यादा बड़ा नहीं होगा, बट आपको वीडियो को कंप्लीट देखना जरूरी है क्योंकि ये एक स्मॉल कैप कंपनी है, अराउंड 1600 करोड़ का मार्केट कैप है, बट इस बिजनेस के अंदर जो पॉसिबिलिटीज है फ्यूचर में वो काफ़ी इमेंस नज़र आती है। इस वजह से आपको वीडियो कंप्लीट देखना चाहिए क्योंकि स्मॉल कैप कंपनी में इन्वेस्ट करना रिस्की भी होता है, लेकिन वो कंपनी जब रिटर्न देती है तो वो किसी भी लार्ज कैप कंपनी से ज़्यादा रिटर्न देने में भी कैपेबल हो सकती है। इस वजह से आज के वीडियो में इस कंप्लीट बिजनेस को समझेंगे। साथ ही साथ ये कंपनी ऐसी है जो कि जो मिडिल क्लास फैमिली है उनकी इनकम इंक्रीज हो रही है। अगर उसके साथ साथ अगर बात करी जाए गवर्नमेंट की तरफ से भी जो इनिशिएटिव्स है, जैसे कि स्वच्छ भारत मिशन है जिसमें टॉयलेट फॉर ऑल की फैसिलिटी है, इसके अलावा हाउसिंग फॉर ऑल जो गवर्नमेंट का इनिशिएटिव है वो, इसके अलावा स्मार्ट सिटीज़ है, इन सारे ही जो गवर्नमेंट के इनिशिएटिव है उससे इस कंपनी को फ़ायदा होने वाला है। साथ ही साथ जो सस्ता होम लोन प्रोवाइड किया जाता है फर्स्ट टाइम होम बायर्स को, उसमें भी ये कंपनी बेनिफिशियरी साबित हो सकती है। तो कंपनी के बिजनेस को समझेंगे। उससे पहले अगर मोटा मोटी देखा जाए तो ये कंपनी जो है ऑर्गेनाइज्ड रिटेलर है, किस चीज़ के अंदर, home improvement sector and building product के मामले में। अब इस स्टॉक के अगर लॉन्ग टर्म रिटर्न देखे जाए तो 2017 से ये स्टॉक लिस्टेड है। 686 की प्राइस पे ये स्टॉक लिस्ट होता है। वहाँ से अगर पिछले इतने सालों के अगर रिटर्न देखे जाएं तो ओनली 3.64% के रिटर्न दिए हैं। एक टाइम में स्टॉक ने अराउंड 2100 तक के भी लेवल दिखाए थे, लेकिन वापस स्टॉक वापस नीचे फॉल करता है। एंड 2019 से आप देखेंगे लगातार एक ही रेंज के अंदर स्टॉक ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा था। उस रेंज को अभी इस स्टॉक ने ब्रेक दिया है, ब्रेकआउट किया है। तो यहाँ से क्या लेवल बन सकते हैं इसके फ्यूचर में, साथ ही साथ जो एस इन्वेस्टर्स हैं उनके द्वारा स्टेक लेना भी इस कंपनी को फ्यूचर में और अच्छे वैल्यूएशन भी दिला सकता है। अब कंपनी के अगर कुछ इन हाउस प्रोडक्ट की बात करें तो ये प्री गैल्वेनाइज स्ट्राइप पाइप्स जो है, प्रिसीजन स्टील ट्यूब्स है, उसमें टॉरस नाम से कंपनी का खुद का इन हाउस ब्रांड है। लोहा नाम से pipe and pipe and welding से रिलेटेड खुद का ब्रांड है। प्रिंस स्टेनलेस स्टील से related, Ganga and Ganga gold, Prince scaffolding and Century roof, ये सारे कंपनी के इन हाउस प्रोडक्ट है। इसके अलावा अगर कंपनी के रिटेल सेक्टर की बात करी जाए तो 30,000 प्रोडक्ट आपको एक ही छत के नीचे मिल जाएंगे, जो कि डिफरेंट डिफरेंट अराउंड 125 ब्रांड से रिलेटेड है। ये सारी लिस्ट है, जैसे कंस्ट्रक्शन मटेरियल में आपको ए सी सी, एस आर, पुलकित, जे पी, इस सारे टाइप के ब्रांड आपको एक ही छत के नीचे मिल जाएंगे। जैसे अल्ट्राटेक है। उसके बाद में अगर प्लम्बिंग की बात करी जाए तो सारे ही ब्रांड आपको एक ही छत के नीचे मिल जाएंगे। Flooring, electricals, interior, exterior and irrigation. साथ ही साथ आप देखेंगे कि जो इन हाउस ब्रांड है वो भी हमने यहाँ पे लिस्ट किए हैं। तो सारी चीज़ें आपको एक ही छत के नीचे मिल जाती है।
इससे ये फ़ायदा होगा, जैसे कि अगर हम कोई ग्रॉसरी आइटम भी अगर कहीं से बाय करना चाहते हैं तो जनरली आजकल मिडिल क्लास फैमिली है या अपर मिडिल क्लास फैमिली है तो उनका ये जनरली रहता है कि सारा का सारा सामान एक ही जगह मिल जाए। इसी वजह से जो मार्ट टाइप का सिस्टम है वो काफ़ी चल रहा है। तो यही सेम चीज़ आपको यहाँ देखने को मिलेगी। जैसे अगर आप अपना घर बनाना चाहते हैं तो सारी की सारी चीज़ें, जैसे अगर इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड है, इंटीरियर एंड एक्सटीरियर से रिलेटेड चीज़ें हैं, फ्लोरिंग से रिलेटेड चीज़ें हैं, तो वो सारी एक ही छत के नीचे आपको प्रोवाइड करा दी जाती है। साथ ही साथ ये ना केवल इंडिविजुअल कस्टमर बल्कि जैसे आजकल जो सर्विस प्रोवाइडर होते हैं, जैसे इंटीरियर डिज़ाइनर होते हैं, जो आर्किटेक्ट होते हैं, उनके लिए भी समय समय पे वर्कशॉप लाते हैं, जिससे कि जो कस्टमर्स हैं एंड कस्टमर्स तक ये जल्दी से जल्दी पहुंच पाए। अराउंड 27 ईयर्स का इस पर्टिकुलर फील्ड में इनको एक्सपीरियंस भी है, तो मैनेजमेंट भी काफ़ी साउंड है। इस टाइप से बिल्ड प्रो नाम से इनके स्टोर जो है आपको देखने को मिल सकते हैं। साउथ, ईस्ट, वेस्ट सभी इंडिया में सब जगह इनके स्टोर आपको देखने को मिल जाएंगे। अराउंड 125 स्टोर्स है इनके एंड 10 स्टेट्स के अंदर इनके स्टोर है एंड एक यूटी यानी कि दिल्ली के अंदर भी इनके स्टोर्स देखने को मिल जाएंगे। अब अगर इसके कुछ फंडामेंटल्स देखें तो 1600 करोड़ मार्केट कैप की कंपनी है, जबकि अगर इसकी सेल्स देखोगे तो एक साल का रेवेन्यू भी अराउंड 2800 तक का रेवेन्यू भी जनरेट करती है कंपनी। स्टॉक का पी अभी 40 है, आर ओ सी 10.1% पे है एंड आर ओ ई 6.3% पे है। प्रमोटर की होल्डिंग 52.1% की है। स्मॉल कैप कंपनी में हमेशा डेट का देखना काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है, तो डेट टू इक्विटी रेशियो भी 0.24 है, मीन्स कंपनी के ऊपर ज़्यादा डेट नहीं है। अब आप देखेंगे कि 2012 से लेके कंपनी लगातार प्रॉफिटेबल है। एक छोटी कंपनी होते हुए भी कंपनी प्रॉफिटेबल है, ये एक बहुत बड़ी बात है। कंपनी के जो प्रॉफिट थे जो मैक्सिमम साइड पे थे 2017, 18 एंड 19 में आप देखेंगे कि अराउंड 74 करोड़ तक का भी नेट प्रॉफिट कंपनी ने जनरेट किया था। बट पिछले 12 महीने में कंपनी का नेट प्रॉफिट देखोगे तो 40 करोड़ का आपको देखने को मिलेगा। अच्छी चीज़ ये है कि 2021, 22 एंड ट्रेलिंग 12 मंथ यहाँ पे अगर आप देखोगे तो पिछले 3 सालों से कंपनी ने लगातार अपने रेवेन्यू के अंदर इंक्रीमेंट दिखाया है। साथ ही साथ आपको नेट प्रॉफिट के अंदर भी वो चीज़ देखने को मिलेगी कि कंपनी पिछले 3 सालों से लगातार प्रॉफिटेबल है एंड प्रॉफिट को ग्रोथ भी काफ़ी अच्छे पेस से कर पाने में सक्षम दिख रही है। अब अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे तो प्रमोटर्स के पास 52% का स्टेक है। apl अपोलो जो कंपनी है उन्होंने भी इस कंपनी के अंदर अराउंड 4.38% का स्टेक लिया है, जिससे इनके साथ ये 4.38% का डायरेक्ट स्टॉक इन्होंने बाई किए हैं अराउंड 750 पर शेयर के भाव पे। एंड साथ ही साथ जो वारंट के तौर पे भी अराउंड 5.78% का स्टेक apl अपोलो ने लिया है। मीन्स इस कंपनी के अंदर अराउंड 10% का स्टेक apl अपोलो का है। apl अपोलो ने ऐसा क्यों किया? क्योंकि इनका साउंड डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है, ये एक परमानेंट एक चैनल है जहाँ पे लोग आते हैं, फुटफॉल है। तो apl अपोलो जो भी अपने नए प्रोडक्ट लाएगा तो उनकी अपनी खुद की स्ट्रेटजी है कि वो इनके स्टोर से अपने प्रोडक्ट की सेल को बढ़ा सकते हैं।
तो उन्होंने एक टाइप की पार्टनरशिप की है, साथ ही साथ 10 परसेंट का, लगभग 10 परसेंट का स्टेक भी इस कंपनी में लिया है। ashish kacholiya का स्टेक देखेंगे तो 1.97 अराउंड 2 परसेंट का स्टेक है। एक और एस इन्वेस्टर है मुकुल महावीर अग्रवाल, उनका भी 2.41 परसेंट का स्टेक इस कंपनी में नजर आता है। तो ये थे इसके मोटा मोटी इसकी फंडामेंटल्स की बातें। अब अगर टेक्निकली इस स्टॉक को देखा जाए तो वहाँ भी काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। ये अभी डेली पैटर्न में मैंने चार्ट को ओपन कर रखा है। यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे वन ईयर पे क्लिक करता हूँ तो आप देखेंगे कि वन ईयर पे क्लिक करने पे जो अभी स्क्रीन पे चार्ट है वो एक साल का है। अब स्टॉक किस ट्रेंड में है ये देखने के लिए आपको किसी से पूछने की जरूरत नहीं है कि ये स्टॉक अप ट्रेंड में है या डाउन ट्रेंड में है। आप सिंपली 200 डेज का मूविंग एवरेज जो कि अभी स्क्रीन पे ब्लैक लाइन के रूप में आपको दिख रहा है, ये आप अगर ड्रॉ करते हैं तो ये लाइन अगर ऊपर की तरफ जा रही है, जैसे आप देखेंगे एक साल पहले 200 डेज का मूविंग एवरेज अराउंड 472 पे था एंड करंटली अगर देखेंगे तो 200 डेज का मूविंग एवरेज सात सौ रुपये के आसपास नजर आता है। तो कंप्लीटली ये स्टॉक अप ट्रेंड में नजर आता है। एंड ये चीज़ फंडामेंटल्स में भी हमें देखने को मिल रही थी कि पिछले तीन सालों से स्टॉक के जो रेवेन्यू, स्टॉक का जो प्रॉफिट है वो इंक्रीज हो रहा है एंड अभी लेकिन वॉल्यूम देखने को नहीं मिला है। इस पर्टिकुलर लेवल पे काफ़ी अच्छा वॉल्यूम आया था, लेकिन यहाँ पे कोई बड़े वॉल्यूम की एक्टिविटी आपको देखने को नहीं मिली है। इस पर्टिकुलर लेवल पे आप कुछ वॉल्यूम की एक्टिविटी देख सकते हैं। तो इसमें अगर अच्छा वॉल्यूम आएगा तो ये स्टॉक और अच्छा परफॉर्म कर सकता है। साथ ही साथ एक बिग पिक्चर आपको वीकली चार्ट में भी देखने को मिलेगी। अगर मैं वीकली चार्ट को ड्रॉ करता हूँ, इसको अगर थोड़ा जूम आउट किया जाता है तो यहाँ पे भी एक काफ़ी अच्छी पिक्चर नज़र आती है जिसमें एक राउंडिंग टाइप का पैटर्न बन रहा है, जो कि अगर इसे कम्प्लीटली अगर यहाँ से ड्रॉ किया जाए तो इस टाइप से ये बनता हुआ नज़र आता है, जो इस प्राइस को लेके जाता है। अगर ये राउंडिंग पैटर्न कंप्लीट होता है तो अगेन इस प्राइस को लेके जाता है अराउंड 1006 के आसपास, जो कि इसका टारगेट भी बनता है। वापस अगर इसे मैं रिमूव करूं तो यहाँ से आप देखेंगे कि एक और यहाँ पे आप पैटर्न आपको देखने को मिल जाएगा क्लियरली, जो कि कप विद हैंडल टाइप का एक पैटर्न भी यहाँ पे बनता हुआ नजर आ रहा है। आप देखेंगे कि इस टाइप से बनता हुआ नजर आ रहा है। साथ ही साथ अगर इस टाइप से पैटर्न बनता है एंड वहाँ पे स्टॉक अगर कंसोलिडेट करता है तो एक बहुत अच्छी बात होती है वो, तो वो भी इस स्टॉक में देखने को मिल रही है। कप विद हैंडल पैटर्न बनने के बाद यहाँ पे इसी प्राइस पे ये स्टॉक कंसोलिडेट कर रहा है, तो काफ़ी अच्छे चांसेस दिखते हैं फ्यूचर में इस स्टॉक के ऊपर जाने के। अगर ओवरऑल चार्ट भी देखा जाए तो 686 का जो प्राइस था वो यहाँ पे है। स्टॉक ने काफ़ी अच्छे ऊपर की तरफ लेवल दिखाए थे, अगर उनको मेजर किया जाए तो वो जो हाई लगाया था स्टॉक ने, अगर क्लोजिंग बेसिस पे देखा जाए, वीकली क्लोजिंग बेसिस पे, तो अराउंड दो इक्कीस सौ साठ तक के लेवल इस स्टॉक ने दिखाए थे। तो करंट प्राइस वहां से बहुत कम नज़र आती है। साथ ही साथ जो ये बिजनेस है इसका अगर देखा जाए तो 2 लाख करोड़ का करीब ये मार्केट स्पेस है, जिसके अंदर अगर ये shankra building प्रोडक्ट है जो एक मार्केट लीडर है, जिसकी सेल्स आप देखेंगे तो अराउंड 3000 करोड़ की सेल है। तो जो मार्केट लीडर है उसी की सेल इतनी कम है, लेकिन मार्केट की अपॉर्चुनिटी बहुत बड़ी है, तो उसको देखते हुए भी इस स्टॉक के फ्यूचर्स, फ्यूचर में जो आउटलुक है वो काफ़ी अच्छा नज़र आता है। Thank you for watching this video and इसी टाइप के और वीडियो देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।